Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं व्रत वाले साबूदाने के वड़े की recipe लेके आई हूँ। और अभी Navratri के व्रत चल रहे हैं तो आपके काम आएगी ये recipe. और ये वड़े बहुत ही कुरकुरे और बहुत टेस्टी तैयार होते हैं बनके। और इसके साथ मैं फली दाने और दही की चटनी भी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनते हैं ये साबूदाने के वड़े। recipe देखने से पहले मैं आपको कहना चाहती हूँ कि अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई नई रेसिपीज़ के जो वीडियो हैं उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिल पाएंगी। तो चलिए अब देख लेते हैं वड़े कैसे बनते हैं। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम साबूदाने को तीन घंटे पहले भिगो के रख दिया था और देखिए ऐसे अच्छी तरीके से भीग जाना चाहिए ये। और आलू ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम और इन्हें बॉईल करके छील लिया है। कुछ करी लीव्स लिए हैं, एक हरी मिर्च ली है। मिर्च चाहे तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं और आप अगर व्रत में हरा धनिया खाते हो तो वो भी ले सकते हैं आप। तो देखिए आलूओं को पहले मैं मैश कर लूँगी, आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं। और ये मूंगफली के रोस्टेड भुने हुए दाने लिए हैं, इसमें थोड़े करी लीव्स डालेंगे हम और थोड़े करी लीव्स चटनी के लिए बचा देंगे। एक हरी मिर्च डाल दी और देखिए इसका एक पाउडर सा तैयार कर लिया है मैंने। और अब आलूओं को मैश कर लेती हूँ मैं। आप पोटैटो मैशर से भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे हाथ से ही किया है। तो सारे आलूओं को मैश कर लिया। अब इसमें हम डाल देंगे साबूदाने। साबूदाने याद रखिए अच्छे से फूले हुए होने चाहिए। और जो पीसा था मूंगफली, हरी मिर्च और करी पत्ते का पाउडर, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और इन सबको अच्छे से मैश करते हुए एक डो तैयार कर लेंगे हम। अच्छे से मैश करना है इन्हें। तो देखिए ये एक डो तैयार हो गया है। और इसी मिक्सर के जार में हम अब चटनी की तैयारी करते हैं। तो हरी मिर्च डालूँगी मैं, एक ही हरी मिर्च डालूँगी, आप चाहें तो ज़्यादा डाल दें अगर आपको तीखा खाना है तो। और मूंगफली के दाने हैं भुने हुए जिनका छिलका उतार लिया है वो डाल दिया, करी लीव्स डाल दिया। मेरे पास हरा धनिया है नहीं तो मैंने नहीं डाला है, आप डाल दें। व्रत वाला नमक डाल दीजिए और जीरा डाल दें, व्रत वाला सेंधा नमक, और थोड़ी सी चीनी ऐड की है मैंने ताकि खट्टी मीठी सी चटनी तैयार हो। और मैं तीन चम्मच भर भर के यहाँ पे दही ऐड करूँगी। ये देखिए अभी सारा मार्केट बंद है, बहुत कम सब्जियाँ मिल रही है, इसलिए जो है उसी में हमें काम चलाना पड़ रहा है। तो हरा धनिया मेरे पास है नहीं, नहीं तो मैं हरा धनिया भी ज़रूर डालती चटनी में। तो देखिए चटनी को मिक्सर के जार में मैंने पीस लिया है और एक बाउल में निकाल लिया है। तो बहुत ही अच्छी खट्टी मीठी चटनी बनके तैयार होगी। और मैंने इसे तड़का वगैरह कुछ भी नहीं दिया है। यहाँ पे कढ़ाई में ऑयल गर्म करने रख दिया है। अब चलिए अब बड़े फ्राई कर लेते हैं जल्दी जल्दी से।
तो आप दोनों हाथ की हेल्प से, चाहे एक ही हाथ से ऐसे वड़ों का साइज़ बना सकते हैं। मैं ज़्यादातर एक ही हाथ से बना लेती हूँ। तो इस तरह से हम सारे वड़े तैयार करेंगे अभी बना के। एक और बना के दिखाती हूँ। देखिए, साइज़ आप अपने मन पसंद कर लीजिए, बड़े या छोटे जैसे भी आपको करने हो। और इसमें मिर्च वगैरह आप और ज़्यादा डाल सकते हैं। आप चाहे तो लाल मिर्च, काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अब कढ़ाई में मैं सारे वड़े डाल दूँगी। ध्यान रखिए कि तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए स्टार्टिंग में। और धीरे धीरे करके एक तरफ से जब वड़े सिक जाएं तो उन्हें पलट देना है। तेल अच्छे से गर्म हो तभी वड़े डालिएगा। ये वड़े बहुत ही अच्छे फूले फूले से तैयार होंगे, ऊपर से एकदम क्रंची और अंदर से सॉफ्ट। तो देखिए, अलटते पलटते हुए ऐसे ब्राउन सेक लेना है हमें। एकदम कुरकुरे से लगेंगे और गर्मा गर्म आप सर्व करेंगे ना तो सभी लोग आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे, जो जो भी खाएंगे इन्हें आपके फैमिली मेम्बर्स। तो देखिए, ये एकदम ब्राउन ब्राउन वड़े मैंने तैयार कर लिए हैं और कितने फूल गए हैं आपको दिख भी रहे होंगे। और साबूदाने के वड़े बहुत ही कम ऑयल पीते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे दूसरी ट्रिप के वड़े भी तल लिए हैं, एकदम फूले फूले से तैयार हुए हैं ना। तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स। तो कैसी लगी recipe बताइएगा ज़रूर। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।